1962 में जब चाइना ने इंडिया पे अटाइक किया चाइना में फिमाइन था जो करिब दो सालों तक चला बताया जाता है कि देड़ से साड़े पाँच करूर लोग मारे गाए जिसका कारण था माओ के लिए गए गलट डिसिजन और नेचुर केलेमिटिस क्योंकि चाइना में अथरोटिरेन पावर रूल कर रही है लोगों को पावर चेंज करने का अधिकार नहीं होता यह कारण होता है इंटरनल डिस्टरबंस बढ़ जाने का और internal disturbance बढ़ जाना खत्रा होता है किसी भी authoritarian leadership को बचाय रखने ले तो अक्सरी leader forcefully disturbance को दबाय रखते है या किसी दूसरे country के साथ disturbance create करते है ताकि लोगों का ध्यान बढ़काय जा सके Famine में जहां लोग परिशान थे माओ के leadership से, दूसरी और USA और USSR cold war में भी जी थे cold war basically दो देशों की बिच directly उल्द नहीं था बलकि ये proxy war था जहां दोनों देश indirectly लड़ते थे Korea, Vietnam और Afghanistan जैसे countries में क्योंकि ये war लड़ा गया था ideological differences, arms race, high military spending, espionage, brinkmanship Brinkmanship में अक्सर countries तनावपुर्न स्तिती को लड़ाई के और ले जाते थे और पीछे हट जाये करते थे यही सब चल रहा था Cuban Missile Crisis के दोड़ा, दुनिया बीजी थी Cuban Missile Crisis में China ने यही opportunity देखते हुए इंडिया पर attack कर दिया अब यही देखा जा सकता है COVID-19 के बाद, जहाँ COVID-19 चैना से शुरू हुआ और वो pandemic बना दुनिया और खुद चैना के लोग खुश नहीं है जिस तरह से handle किया गया क्योंकि वाइरस के कारण दुनिया को लोगडॉन में जाना पड़ा, इसका बुरा effect पड़ा दुनिया भर के एकोनॉमिक पर वर्ल जहां एकोनॉमी और हेल्थ केर ठीक करने में ध्यान दे रही है चैना ने इसी को advantage देखते हुए इंडिया चैना बॉर्डर पर टेंशन बड़ा दिया है मिलिटरी को mobilize करते हुए ताकि हो strategic goal अच्यू कर सके तब जब दुनिया के देश बिजी है, पोस्ट कोवीड के हालातों कर समालने में जपान, ऑस्टेलिया, कोरिया जैसे देशों के साथ मिलिटरी अलाइन्स क्रियेट करना मिलिटरी एक्विप्मेंट का इंपोर्ट कम करके इंडिजिनेस प्रोड़क्ट पर ध्यान देना एकोनोमिक ग्रोथ अचिव करना ये स्टेप्स काम कर सकते हैं किसी भी चैनिस अगरेशन को कम करें झाल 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 झाल